चलिए अब बात करते हैं व्यू टैब के अंतर्गत ही सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जिसका नाम है Macro. Macro ग्रुप के अंतर्गत ये देखने को मिलता है। इसकी शॉर्टकट की आप देख लीजिए, अल्टर प्लस एफ एट। अब इसका मीनिंग क्या होता है, Macro का मतलब क्या होता है? Macro मतलब होता है एक प्रकार की रिकॉर्डिंग। इसका मतलब है जैसे आप कोई काम बार बार करना चाहते हैं, ठीक है, जैसे कोई मैटर है आप बार बार लिखना चाहते हैं, या फिर आप कोई टेबल है जिसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, या फिर टेक्स्ट को टेबल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो ये काम आपका कभी भी बार बार हो सकता है। कहीं भी मतलब कोई डॉक्यूमेंट आप तैयार कर रहे हो, आपने धोखे से मैटर टाइप कर दिया। मान लो आपने यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे देता हूँ, ये देखिए आपको यहाँ पे सीरियल नंबर, ठीक है, नेम, एड्रेस, इस प्रकार से ये आपने मैटर टाइप कर दिए और यहाँ पे वन नेम लिख दिया आपने, देखिए ऐसा लिख दिया आपने, पर आपको ऐसा नहीं लिखना था, आपको बनाना था टेबल, टेबल बनाना था, पर हो गई गलती अब, ठीक है। तो आप चाहते हो आपको मेनू बार में ना जाना पड़े या टैब में ना जाना पड़े, डायरेक्टली आप इसको सेलेक्ट करें, इसको इस प्रकार सेलेक्ट करें और डायरेक्टली शॉर्टकट दबाकर आप जो है इसको टेबल बना सकते हैं, ठीक है। तो ये काम आपका बार बार होना है। कभी कभी आपका टेबल बना होता है, आप टेबल को टेक्स्ट में बदलना चाहते हैं तो वो काम भी आपका बार बार होगा। तो जब भी कोई काम को बार बार करना होता है MS Word में, तो उसके लिए हम उपयोग करते हैं Macro. और Macro एक प्रकार की रिकॉर्डिंग होती है, यानी कि जो काम हम कर रहे हैं उसको हम रिकॉर्ड करके रख लेंगे कोई शॉर्टकट के माध्यम से, और उसको हम शॉर्टकट से बाद में प्ले कर सकते हैं। तो चलिए हम करके देखते हैं एक एक करके। तो पहली चीज़ तो आपको टाइप करके रखना है इस प्रकार से, और टाइप करके आप रख लोगे तो आपने टाइप कैसे करे हो, टैब से देखिए टैब मार के यहाँ लिखे हो कीबोर्ड से, या फिर स्पेस देकर लिखे हो, या फिर कॉमा लगा के लिखे हो। तो मैंने अभी टैब दिया हूँ, है ना, टैब यहाँ पे क्लिक किया हूँ। तो आप चलोगे Macro में, व्यू टैब के अंतर्गत ही Macro ग्रुप है, और Macro में चलोगे देखिए तीन ऑप्शन है। तीन ऑप्शन में पहला ऑप्शन है व्यू Macro, यानी कि जब भी कोई Macro बन जाता है तो आप देख सकते हो, पर हमने अभी Macro नहीं बनाए हैं। दूसरा दिख रहा है रिकॉर्ड Macro, यानी कि जब आपको नया Macro बनाना था आप रिकॉर्डिंग करते हो, तो हमको बनाना नया Macro, तो हम करेंगे रिकॉर्डिंग। जैसे हम रिकॉर्ड करते हैं तो रिकॉर्ड करने के दौरान हमको Macro रिकॉर्ड Macro का एक डायलॉग बॉक्स आया है जिसमें Macro लिखा है वन। तो हम Macro वन को ऐसा नहीं कर सकते, आ, ऐसा Macro लिख दे और टेक्स्ट टू टेबल, ये देखिए टेक्स्ट टू टेबल इसका नाम हम लिख देते हैं। अब हमको बटन के थ्रू बनाना है तो बटन के थ्रू में हमको क्लिक करना पड़ेगा। यदि हम कीबोर्ड के थ्रू बनाते हैं तो हमको शॉर्टकट से प्ले करना पड़ेगा, तो हम कीबोर्ड के थ्रू बनाते हैं। जैसे हम कीबोर्ड पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने देखिए कस्टमाइज कीबोर्ड के नाम से एक डायलॉग बॉक्स फिर से आ गया है, जहाँ पे अभी देखिए करंट की कुछ भी नहीं है, तो हमको बोल रहा है प्रेस न्यू शॉर्टकट की करें। अब आपको कंट्रोल दबाना है और साथ में वन इस प्रकार प्रेस करना है। अब वन प्रेस करोगे या फिर आप चलिए मैं यहाँ पे वन की जगह कंट्रोल के साथ फाइव प्रेस कर देता हूँ। चलिए इसको मैं हटा देता हूँ, कंट्रोल के साथ फाइव मैंने प्रेस करा। जब ये कंट्रोल के साथ फाइव प्रेस हुआ है तो असाइन कर लेते।
असाइन कर लिए। असाइन करने के बाद हम इसको कर देते हैं क्लोज, ठीक है। अब देखिए आप माउस के पॉइंटर में देखिए, माउस के पॉइंटर में आपको एक रिकॉर्डिंग का जो आइकॉन दिख रहा होगा, इस रिकॉर्डिंग के आइकॉन से मतलब है कि अभी Macro आपका रिकॉर्ड हो रहा है। अब हम इस मैटर को हमने सेलेक्ट कर ली जो भी हमने टाइप करे थे, हमको चलना है इंसर्ट में और जो काम हमको करना है वो काम हम कर लेते हैं। कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल, देखिए कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। अब बोल रहा है तीन कॉलम आना चाहिए, तीन रो आना चाहिए, सही बात है, एक दो तीन और एक दो तीन, ठीक है। और यहाँ हम फिक्स्ड साइज सारी चीज़ वैसे रहने देते हैं। अब हमने किस प्रकार टाइप करे, टैब दिए थे, कॉमा दिए थे, अदर या पैराग्राफ, तो हमने टैब दिए थे। टैब को आप सेलेक्ट करो और ओके कर दो। ये देखिए आपका टेबल बन चुका है। अब टेबल बन गया यानी कि हमारा काम हो चुका है। तो हमारा काम हो चुका है इसका मतलब है, चलिए हम इसकी फॉर्मेटिंग भी कर लेते हैं। ये देखिए ये हमने फॉर्मेटिंग करे, बार बार यही फॉर्मेटिंग आएगी, ऐसा हम समझ सकते हैं। और अब हम व्यू में चलते हैं और यहाँ जाकर देखिए, अब कुछ समय आपको रुकना है तो पॉज कर सकते हैं, पॉज रिकॉर्डिंग, नहीं तो आपको परमानेंट रोकना तो स्टॉप रिकॉर्डिंग। ये देखिए मैंने स्टॉप कर दिया। अब इसी टेबल को मैं चाहता हूँ टेक्स्ट में कन्वर्ट करें, तो इसके लिए भी मैं एक Macro बना देता हूँ। तो अभी टेबल बना है, हम टेबल को ऐसे सेलेक्ट कर लेते हैं और हम फिर से कहाँ जाते हैं, व्यू टैब में ही, और Macro ग्रुप के अंतर्गत Macro में जाते हैं और अब फिर से एक नया Macro रिकॉर्ड करते हैं। चलिए रिकॉर्ड Macro में गए और अब इस Macro का नाम रख देते हैं Macro टेबल टू टेक्स्ट, इस प्रकार हम नाम रख देते हैं और इसका हम कीबोर्ड से शॉर्टकट के रूप में तब बनाएंगे। जैसे हम चलते हैं तो यहाँ हम रख देते हैं कंट्रोल सिक्स। देखिए कंट्रोल फाइव से हो रहा था टेक्स्ट से टेबल और कंट्रोल सिक्स से होगा टेबल टू टेक्स्ट। इसको भी क्या करें, असाइन, और असाइन करने के बाद क्लोज। तो ये काम हो गया। अब हमको लेआउट में चलना है। देखिए लेआउट टैब दिख रहा है, जिसका जो टेबल होता है ना, टेबल का लेआउट टैब होता है, और इसी में लिखा आ रहा है कन्वर्ट टू टेक्स्ट। जैसे हम कन्वर्ट टू टेक्स्ट करेंगे तो देखिए यहाँ आ रहा है सेपरेट टेक्स्ट विथ। आप किस प्रकार सेपरेट करोगे, आप पैराग्राफ में करोगे, टैब में करोगे, कॉमा में करोगे, अदर में। तो हम टैब में ही कर लेते हैं और ओके कर देते हैं। देखिए इस प्रकार आ गया। अभी हमारा काम हो चुका है, हो चुका है इसका मतलब हम व्यू में चलें और व्यू में चलने के बाद हम जो है स्टॉप कर देते हैं, या तो रोकना तो थोड़ी देर के लिए पॉज, नहीं तो आप स्टॉप कर दें। अब देखिए दो Macro हमने बनाए हैं। व्यू करें तो व्यू में देखिए एक दिख रहा है टेक्स्ट टू टेबल और एक दिख रहा है टेबल टू टेक्स्ट। चाहे तो आप यहीं पे जाके इसको रन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, सब ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे व्यू में। चलिए हम फिर से एक नई जगह में जो है कंटेंट को टाइप करते हैं। जैसे यहाँ चलते हैं हम, यहाँ आईडी टाइप कर देते हैं, टैब दबाते हैं। टैब दबाने के बाद हम टाइप करते हैं क्या, स्टूडेंट, स्टूडेंट नेम, ठीक है। और यहाँ टाइप करते हैं हम क्या, चलिए स्टूडेंट नेम में हम अंडर स्कोर इस प्रकार दे देते हैं। उस प्रकार हम जो है फिर टैब देते हैं। स्टूडेंट नेम के बाद हम दे देते हैं इसके आ, इसकी एज they देते हैं और उसके बाद इसका कोर्स दे देते हैं। फिर एंटर करते हैं, आईडी में ग्यारह सौ एक दे देते हैं और यहाँ दे देते हैं हम देखिए ये देखिए हमने मनीष कुमार दे दिए, एज they देते हैं इसकी ट्वेंटी वन और कोर्स दे देते हैं इसका बी सी ए। फिर हम देखिए ग्यारह सौ दो करते हैं और यहाँ हम कर देते हैं इस प्रकार से हम, और इसका भी एज दे देते हैं ट्वेंटी टू और इसको दे देते हैं बी एस सी, ठीक है। एक और हम टाइप करते हैं, इसको ट्वेंटी थ्री दे देते हैं और इसको बी सी ए। देखिए हमने चार कॉलम लिए अभी और यहाँ पे हमने लिए क्या, चार रो। अगर मान लो इसको हम सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट कर लिए और हम कंट्रोल के साथ फाइव दबाते हैं, कंट्रोल के साथ फाइव से मतलब टे, टेक्स्ट से टेबल। जैसे हम कंट्रोल के साथ फाइव दबाते हैं तो देखिए यहाँ पे आपके सामने जो है क्या बन गया है, टेबल। पर थोड़ा सा दिक्कत हुई है, मतलब ये जो है तीन कॉलम वाला था, ठीक है, तीन कॉलम वाला था, इसलिए यहाँ पे क्या हुआ है, चलिए इसको मैं पहले क्या करता हूँ, कंट्रोल सिक्स दबा देते हैं, कंट्रोल सिक्स दबाते हैं और ये जो कोर्स वाला है इसको हटा देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से इसको हटा देते हैं और हम जो है डायरेक्टली बनाकर देखेंगे। ये देखिए तीन है, अब ये तीन, तीन को हम जो है इस प्रकार क्या कर लेते हैं, ये स्पेस को आप हटा दीजिए, जो भी अनावश्यक स्पेस रहते हैं उनको आप हटा दोगे तो टेबल आपका सही बनेगा, ठीक है। ये देखिए ठीक, मैंने हटा दिया। अब इसको आप सेलेक्ट करते हो, अब ये सेलेक्ट करें तो सेलेक्ट करने के बाद आप कंट्रोल के साथ फाइव दबाइए तो आपका टेबल एज इट इज़ बन जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने Macro बनाकर रखे हो। और कंट्रोल के साथ सिक्स दबाते हो तो देखिए कंट्रोल के साथ सिक्स है, टेक्स्ट, टेबल से टेक्स्ट बन जा रहा है और टेक्स्ट से टेबल बनाना कंट्रोल के साथ फाइव से। देखिए ये देखिए, मतलब एक क्लिक से आप जो है टेबल से टेक्स्ट और टेक्स्ट से टेबल बना सकते हैं। किसकी सहायता से? Macro की सहायता से, ठीक है। तो आप Macro रिकॉर्डिंग कर सकते हो, आपको जैसा भी काम चाहिए उसको बार-बार अगर करना है तो आप उसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसे मान लो एक और चीज़ मैं बताता हूँ, अगर Macro आपको, जैसे देखिए यहाँ अगर हमको कोई चीज़ बार-बार लिखना है तो चलिए मैं इसको रिकॉर्डिंग शुरू कर देता हूँ। रिकॉर्डिंग कंट्रोल के साथ सिक्स सेवन से कर देते हैं, कंट्रोल के साथ सेवन से हम रिकॉर्डिंग कर देते हैं और यहाँ हम लिखते हैं देखिए एस एस डब्ल्यू एजुकेशन, इस प्रकार से वही मैटर लिख देते हैं। इसके अंदर कोर्सेज़ क्या क्या है, इसके अंदर हम जो है डी सी ए के कोर्सेज़ देखने को मिलते हैं, P G D C A, B C A और अन्य जो कंप्यूटर के कोर्सेज़ देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ें हमको बार-बार करना है तो हम जो है इसको टाइप कर लिए और टाइप करने के बाद इसको हम स्टॉप कर देते हैं। अब आप देखिए कंट्रोल के साथ सेवन से करे थे, मान लो वो चीज़ हमको बार-बार यहाँ चाहिए तो कंट्रोल के साथ सेवन दबाए, देखिए वो चीज़ बार-बार आ जा रही। तो हमको कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। पर एक एक और चीज़ ध्यान रखिए, जब हम कॉपी पेस्ट करते हैं तो जब तक कंप्यूटर ऑन रहता तभी तक काम करती है, नहीं तो वो बार-बार काम नहीं करती, क्लिपबोर्ड से डाटा हट जाता है। तो ये कॉपी पेस्ट से ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। आई होप आपको Macro समझ में आया होगा। आप किसी भी प्रकार का काम हो, बार-बार अगर करना है तो आप उसको रिकॉर्ड करके रखिए शॉर्टकट के थ्रू, ठीक है, और आप उसको उपयोग कर सकते हैं। जैसे यहाँ गए तो यहाँ से वो उपयोग कर सकते हैं। अब इस Macro की ज़रूरत नहीं है तो इसको आप जो है यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। इसकी भी मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने अभी आपको सिखा दिया, तो मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, इसको मैं डिलीट कर।
अब Macro नहीं है, अब आप कंट्रोल के साथ फाइव भी दबाओगे तो कोई काम नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि अभी जो है आपका काम एंड हो चुका है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं प्रॉपर्टीज़। व्यू मतलब होता है दिखाना, यानी कि इस document S S W D O C one जो है इसकी क्या करना है, एक प्रॉपर्टीज़ होती है। प्रॉपर्टीज़ मतलब जो भी चीज़ें आप देखते हैं, जैसे फाइल मेनू में जाकर इन्फो में देखते हैं तो देखिए आपको इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स देखने को मिलता है। तो इसकी प्रॉपर्टीज़ यहाँ देख रहे हैं, देखिए साइज़ कितना होता है, वर्ड कितने हैं, टोटल एडिटिंग टाइम बारह मिनट है, ठीक है। इसके अलावा आप देखिए ऑथर का नाम है, ठीक है, मॉडिफाइड किसके द्वारा किया गया है, सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही है। एक और चीज़ देखिए यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं आप, ठीक है, शेयर कर सकते हैं, पाथ को कॉपी कर सकते हैं, ओपन फाइल लोकेशन, ठीक, इसकी लोकेशन कहाँ सेव है ये देख सकते हैं। दूसरी चीज़ प्रोटेक्ट, देखिए प्रोटेक्ट में मैंने जो है रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग बता दिया था आपको। रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग मतलब आप पासवर्ड डालकर इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, चाहे तो आप पासवर्ड के थ्रू एनक्रिप्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा एक्सेस को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन आपके डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट रखने के लिए होते हैं। आप किसी का भी उपयोग करके पासवर्ड डाल सकते हो, ठीक है। इंस्पेक्ट, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट यानी कि चेक करना, देखिए इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट, चेक एक्सेसिबिलिटी, ये सब रिव्यू के ऑप्शन थे, हमने देख लिए। मैनेज डॉक्यूमेंट, रिकवर अनसेव्ड यानी कि कितनी देर में ऑटो रिकवरी होगी, ये चीज़ें हमको देखने को मिलती है। ये सब आपको इन्फॉर्मेशन में देखने को मिलता है। I hope आपको व्यू टैब यहाँ पर समझ में आया होगा, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारे सारे टैब कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम बेसिक रूप से यहाँ फाइल के अंतर्गत कुछ बेसिक चीज़ें ये देख लेंगे और हमारा complete M S Word 2019 cover हो जाएगा। तो आप जो है यहाँ पे इसको कंप्लीट सीख सकते हैं। इसके बाद MS Word आपने पढ़ ली 2019, अब MS Word 2021 पढ़ना है आपको, ठीक है। कुछ ही दिनों में मैं उसके लेक्चर को लेकर आऊँगा, पर इसके बाद मैं आपको M S Excel, M S Excel 2019 पढ़ाऊँगा, एम एस एक्सेल 2019 पढ़ाऊँगा यहाँ पे। फिर पावर पॉइंट पढ़ोगे आप, पावर पॉइंट के बाद जो है अन्य कोई चीज़ें उससे रिलेटेड एम एस ऑफिस 2019 उसमें अगर होगी तो उसको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आपके ऑफिस हो या फिर ऑफिस से रिलेटेड हो काम हो या फिर कोई आपको एग्ज़ाम देना हो, तो उन सभी चीज़ों के लिए जो ट्यूटोरियल है वो आपको काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट जो है फाइल मेनू में हम कुछ चीज़ पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद।